आज मैं आपको छिकन पलाव बनाने का तरीका बताती हूँ इसके लिए आपको चाहिए मैं ले रही हूँ चार कप चावलों के उनको मैंने पकाने से 15 मिन्ट पहले ही बगो कर रख लिये थे चावलों में वन होल चिकन डालूँगी तीन टेबल स्पून लसन अदरकी पेस्ट और आदा निपो एक टेबल स्पून सफेल जीरा और साथ हरी मिर्चे तोर टी स्पून नमक के और एक टेबल स्पून शान बरियाने मसाला पंद्रा काली मेरे साबत पांच लोंग दो अलाची पांच दार्चिनी पांच छोटी अलाची अदा कप दूद का और अदा कप दहीं का दो तेज पत्ते और अब मैं आपको बताती हूँ चिकन पलाओ बनाना कैसे है सबसे पहले पतीली में ओयल डाल कर उसको हलका सा गरम कर ले जब ओयल गरम हो जाता है तो उसमें आप दालचिनी और छोटी अलाची डाल कर फ्राई कर ले हलका सा फ्राई करके साथ ही इसमें लसन अद्रकी पेस्ट डाल कर थोड़ा सा बून ले में के बाद हरी मिरच और चिकन को डाल कर थोड़ा सा पकने दें फिर इसमें हम नमक डाल कर चिकन को अच्छी तरह भून लेंगे अच्छी तरह भून लेंगे अच्छी तरह भून लेख बू़ार भून लेका कर दो थोड़ा है कुणने के बाद हम इसमें निबू का रस, गरम मसाला और एक कप दूद दहीं को मिक्स करके डालेंगे अब हम 6 कप पानी के डालेंगे क्योंके एक कप हमने दूद दहीं का डाला था पानी डालने के बाद सफया जीरा और शान बर्यानी मसाला डाल कर पकने देंगे और जैसे ही पानी उबलता है तो उसमें हम चावर डाल देंगे चावर डाल कर पानी को खुश्क होने देंगे जब पानी खुश्क हो जाता है तो उसमें दो तेज पत्ते और येलो कलर डाल कर चावरों को दम पर लगा देंगे अब देखें चावर तयार है चावरों को डिश में डाल कर सर्फ करें अल्ला हाफिस